हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन के अंदर हम class 11th के मैथ्स को और आगे बढ़ाएंगे और आज के सेशन के अंदर हम देखेंगे भैया class 11th के मैथ्स के चैप्टर नंबर 2 यानी कि रिलेशन एंड फंक्शन, और उसमें भी कौन सा टॉपिक ले रहे हैं हम आज, तो टॉपिक का नाम है algebra of real functions या ऑपरेशन ऑन फंक्शन। दोनों टॉपिक सेम है पर नाम जो है अलग अलग तरीके से कई बार लिखे जाते हैं, इसीलिए मैंने दोनों ही नाम लिख दिए हैं। अगर आपकी बुक में ये टॉपिक हो, अगर आपकी बुक में वो टॉपिक हो, आप इस वीडियो को देख के, टॉपिक को देख के उस वीडियो को पूरी तरीके से देख लेना, चीजें आप समझ में जाओगे। और अगर अभी तक आपने इस चैप्टर के पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरा सजेशन ये है कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट के लिंक मिलेगी class 11th के मैथ्स के, जिस पे क्लिक करते ही आपके पास class 11th का पूरा मैथ्स खुल जाएगा। तो उसमें जाना और कहां पे जाना भैया, इस चैप्टर के पुराने वीडियोस पे जाना जो कि मैंने बनाए हैं, फ्रेश वीडियोस है, ऐसा नहीं कि एक साल पहले बनाए हैं, एकदम फ्रेश वीडियोस बनाए हैं, उनको फटाफट आप जाके देख लेना। तो इस तरीके से क्या करोगे आप, सारी चीजें जो है बड़ी ही आसान तरीके से देख लोगे। तो ये काम आपको जरूर करना है अगर आप इन सारी चीजों को कंटिन्यूएशन में सीखना चाहते हैं तो। बाकी आप जानते हैं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है, यानी कि Magnet Brains पे आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। बस आपको इसकी वेबसाइट को विजिट करना है जो कि है W W W dot magnet brains dot com. तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि algebra of real फंक्शन क्या होता है या ऑपरेशन ऑन फंक्शंस क्या होते हैं। तो जैसा कि आपने ये शब्द सुना ऑपरेशन, तो आपने ये शब्द पहली बार तो नहीं सुना होगा। ये ऑपरेशन में हॉस्पिटल वाले ऑपरेशन की बात नहीं कर रहा हूं जो इंसानों पे होता है, यहां पे ऑपरेशन की बात चल रही है जो कि मैथमेटिक्स में होती है। अब मैथमेटिक्स में जो ऑपरेशन है ना वो सिर्फ चार प्रकार के होते हैं, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। जी हां, आपने ये चीज बहुत बार पढ़ी है। बस आज जो ये ऑपरेशन अपन लगाने वाले हैं वो लगाने वाले हैं फंक्शंस पे। किस पे लगाएंगे? फंक्शंस पे। हम देखेंगे कि ऑपरेशन का यूज कैसे होता है। तो चलो डिटेल में समझते हैं कि ऑपरेशन का क्या यूज है और कैसे यूज है और किस तरीके से हम फंक्शन पे लगाते हैं। तो सबसे पहला ऑपरेशन हम पढ़ेंगे फंक्शन पे, वो क्या है? Addition of function. अब एडिशन ऑफ फंक्शन का मतलब यह होता है कि मान लीजिए आपके पास एक फंक्शन fx है, आपके पास दूसरा फंक्शन gx है, तो यह है आपके पास एक फंक्शन fx, दूसरा फंक्शन है आपके पास gx। आपने क्या कर दिया, आपने इन दोनों को ऐड कर दिया, तो भैया ऐड हो गए, फंक्शंस का एडिशन हो गया। अब इसको दिखाने का ना एक बड़ा बढ़िया तरीका होता है, मैं तरीका आपको सिखा देता हूं इसको लिखने का। जब भी आपको दो फंक्शंस का एडिशन दिखाना है तो आप इसको लिखने का कुछ इस तरीके से लिखते हैं, f प्लस जी ऐसा लिखते हैं ब्रैकेट के अंदर, और यहां पे एक दूसरे ब्रैकेट के अंदर x डाल देते हैं। जब आप इस तरीके से चीजों को लिखते हैं तो आपके फंक्शन का क्या हो जाता है, एडिशन हो जाता है। तो जब भी फंक्शन का एडिशन करवाना होगा आपको किताब में, आपको क्वेश्चन पेपर में ये चीज वो लिख के देंगे। अब आपको सोचना है, आपको समझना है कि अच्छा ये लिख के दिया, इसका मतलब क्या है, फंक्शन का एडिशन है। समझ गए एडिशन का मतलब कैसे लिखते हैं, समझ गए? अच्छा फंक्शन का एडिशन क्या होता है ये नहीं समझे, चलो सुनो कैसे होता है। मान लो आपके पास एक फंक्शन जो है ये है एक्स स्क्वायर, ठीक है, और आपके पास दूसरा फंक्शन जी एक्स जो है, मान लीजिए ये है एक्स प्लस वन, ठीक है। ये दो फंक्शंस मैंने बना दिए। अब मैंने आपको बोला कि यार मुझे ना f प्लस जी ऐसे और दूसरे ब्रैकेट में x फाइंड करके दिखाओ, तो आप इसको लिखते ही समझोगे अच्छा यहां पे इन दोनों फंक्शंस को ऐड करना है, भैया इसका मतलब क्या है, एडिशन है। तो आप बोलोगे ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं, ये x स्क्वायर है, ये x प्लस वन है, हमने दोनों को ऐड कर दिया, हमने एडिशन का ऑपरेशन जो है सक्सेसफुल कर दिया। समझ गए एडिशन, कोई परेशानी तो नहीं, बहुत बढ़िया। अब अगर एडिशन समझ गए हो तो ऐसा करते हैं सब्सट्रैक्शन भी लगे हाथों समझ ही लेते हैं। तो फंक्शन का सब्सट्रैक्शन, सब्सट्रैक्शन से बेटर वर्ड जो इस्तेमाल होता है वो होता है डिफरेंस ऑफ फंक्शन। आपको याद है हमने सेट का भी सब्सट्रैक्शन पढ़ा था, मैंने पढ़ाया था ना आपको ए माइनस बी, पर वहां पे हम सब्सट्रैक्शन शब्द का इस्तेमाल नहीं करते थे, हम वहां पे भी डिफरेंस शब्द का इस्तेमाल करते थे। अब ये जो फंक्शन है वो भी तो सेट पे ही बनता है भैया, जो फंक्शन है एक रिलेशन है जो कि एक सेट से दूसरे सेट में डिफाइंड है, सारी चीजें पढ़ा चुका हूं मैं। तो फंक्शन क्योंकि सेट पे ही बनता है, सेट से ही सेट में रिलेट होता है, इसीलिए सब्सट्रैक्शन ऑफ फंक्शन की जगह कौन सा शब्द सही रहेगा, आप यूज करते हैं डिफरेंस ऑफ फंक्शन। अब समझिए डिफरेंस ऑफ फंक्शन क्या होता है। मान लो आपके पास एक फंक्शन fx है, ठीक है, इसको बोल दो आपके पास है ये x स्क्वायर, क्लियर। मान लो दूसरा फंक्शन gx है और इसको बोल दो कि ये है x क्यूब, ठीक है, दो फंक्शन आपने ले लिए। मैंने कहा कि आपको fx माइनस जी करना है, तो बच्चे तो यहां पे यूं आंसर कर देंगे कि सर आंसर होगा x square minus x cube, सही बात है, पर इसको लिखने का क्या कोई दूसरा अंदाज आपके पास है क्या सर? हाँ सर बिल्कुल है। जैसे कि एडिशन करा था, f प्लस जी करा था, वैसे ही आज मैं क्या करूंगा, मैं f माइनस जी करूंगा और यहां पे x लगा के लिख दूंगा x square minus x cube. क्या लिख दूंगा, x square minus x cube. तो मैंने लिखा f minus g x is equal to x square minus x cube. Important ये है कि किस तरीके से आप फंक्शन के सब्सट्रैक्शन को या डिफरेंस को दिखाते हैं। तो ये तरीका है कि कैसे आप फंक्शन के डिफरेंस को दिखा सकते हैं। आई होप आपको addition of two functions clear है, आई होप आपको difference of two function clear है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया बात है भाई। तो डिफरेंस और एडिशन अगर क्लियर है तो तीसरे ऑपरेशन पर हम बढ़ते हैं जो कि कहलाता है मल्टीप्लिकेशन ऑफ फंक्शन। तो ये तो आप समझ ही गए होंगे कैसे, तो चलो समझते हैं। मान लो आपके पास एक फंक्शन fx है, ठीक है, इस फंक्शन को अपन बोल देते हैं वापस से x स्क्वायर, ठीक है सर, बोल दिया आपने x स्क्वायर। मान लो एक दूसरा फंक्शन आपके पास gx है और अपन इसको बोल देते हैं X plus one. क्या बोल देते हैं? X plus one. मैंने बोला कि आपको जो है fx को मल्टीप्लाई करना है gx से। क्या करना है आपको? आपको fx को मल्टीप्लाई करना है gx से। तो जब आप fx को gx से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बोलेंगे सर ये तो बड़ा आसान काम है, बेसिकली आप x square को मल्टीप्लाई कर देंगे x plus one से। हाँ सही बात है, पर क्या सर इसको लिखने का कोई अंदाज है क्या, जैसे एडिशन और सब्सट्रैक्शन में किया था? जी बिल्कुल अंदाज है। क्या अंदाज है सर? अंदाज ये है कि यहां पे f और g को साथ लिख दीजिए इस तरीके से मल्टीप्लाई में, जो कि दिखाता है कि फंक्शन f और फंक्शन g मल्टीप्लाई में है, और यहां पे वेरिएबल x को आप इस तरफ लिख दीजिए तो ये ऐसा कुछ हो जाता है। जो ये तरीका मैंने लिखा, ये तरीका ही आपका दिखाता है कि कैसे आप दो फंक्शन का क्या करते हैं, मल्टीप्लीकेशन करते हैं। यहां पे कैसे सॉल्व करोगे तो x स्क्वायर को इधर और इधर आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो x स्क्वायर अगर x से मल्टीप्लाई होगा तो x क्यूब बना देगा, और बीच में प्लस का साइन है, x स्क्वायर अगर वन से मल्टीप्लाई होगा तो x स्क्वायर बना देगा। तो यहां पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से हमने फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन किया। यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है ना फंक्शन के मल्टीप्लीकेशन में, वो कौन सी चीज है? वो आपके पास ये जो चीज मैंने लिख के दी है वो यहां पे फंक्शंस को मल्टीप्लाई करने का दिखाने का तरीका जो है सबसे नायाब है, सबसे जरूरी है। इसको समझ लो क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट वो ये लिख के देंगे और आप इसको पढ़ते नहीं हैं क्योंकि ये टॉपिक जनरली बच्चे छोड़ देते हैं, अरे क्या ही आएगा, और फिर इस तरीके से सिंबल आ जाता है और बच्चे जो है बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। बट I hope कि मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, कहीं पे कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया। तो मल्टीप्लीकेशन आई होप आपको क्लियर है। तो ऐसा करते हैं, एक और ऑपरेशन पे बढ़ते हैं जो कि कहलाता है क्वेश्चन ऑफ टू फंक्शन। क्या कहलाता है? Quotient of two function. अब समझिए, मान लीजिए आपके पास एक फंक्शन fx है। क्या है आपके पास एक फंक्शन fx? ये मान लो आपके पास x स्क्वायर है, बहुत अच्छी बात है। मान लो एक फंक्शन gx है जो कि आपके पास x प्लस वन है। मैं आपसे पूछता हूं कि क्वेश्चन का मतलब समझते हो? हाँ सर, क्वेश्चन का मतलब है एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन से डिवाइड करना। तो यहां पे मैंने बोला ठीक है भैया, fx को ऐसा करो ना gx से डिवाइड कर दो। तो आपने क्या बोला, fx को gx से डिवाइड कर दो, यानी कि यहां पे आपने x स्क्वायर को डिवाइड कर दिया किससे, आपने x प्लस वन से डिवाइड कर दिया। बहुत अच्छी बात है। अच्छा ठीक है सर, डिवाइड भी कर दिया, आंसर भी आ गया, पर इसको लिखने का कोई तरीका है क्या? बिल्कुल तरीका है। कैसे? तो देखो यहां पे फंक्शन f और फंक्शन g डिवाइड हुए हैं, तो ऐसा करो इस तरीके से लिखो f अपॉन g। क्या लिख देंगे हम? हम लिखेंगे f upon g, variable common कर दो, तो वेरिएबल को एक ब्रैकेट में से डाल दो और आंसर आपके पास हो गया x square upon x plus one. अभी आंसर लाना बच्चों जरूरी नहीं है, जरूरी यह है कि डिवीजन को आप शो कैसे करते हैं, फंक्शन के क्वेश्चन को आप शो कैसे करते हैं। तो यहां पे जब मुझे fx को gx से डिवाइड करना था तो मैंने लिखा f अपॉन g, एक ब्रैकेट के अंदर और दूसरे ब्रैकेट के अंदर जो वेरिएबल है मेरा वो। मान लो यहीं पे मुझे gx को डिवाइड करना रहता है fx से, मुझे gx को डिवाइड करना रहता है fx से, तो मैं बोलता ये हो जाएगा g अपॉन f और ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर जो है x आ जाएगा। आसान तरीके से समझ में आ जाएगा कैसे, तो g ऊपर नीचे f, तो g अपॉन f। अच्छा इसको भी ऐसे ब्रैकेट में डाल दो और वेरिएबल कॉमन है x, उसको भी अलग ब्रैकेट में डाल दो। जो भी आंसर आए वो आपकी मर्जी, पर लिखने का तरीका आप समझ लो, ठीक है। तो ये चीज हो गई कि कैसे आप फंक्शन के क्वेश्चन या डिवीजन को निकालते हैं। बहुत बढ़िया। तो चलिए भैया, हमने क्वेश्चन भी समझ लिया, चारों ऑपरेशंस हमने समझ लिए। अब कुछ और ऐसी चीजें बनती हैं, छोटी मोटी चीजें जो आपको समझनी चाहिए, जैसे कि कहलाता है रेसिप्रोकल ऑफ फंक्शन। अब ये रेसिप्रोकल ऑफ फंक्शन क्या होता है ये भी सीख लो। मान लो आपके पास एक फंक्शन एफ है, ठीक है, बहुत सिंपल फंक्शन ले रहा हूं। मान लो ये फंक्शन एफ है एक्स, एकदम सिंपल फंक्शन ले लिया। मैंने आपसे बोला कि मुझे इस फंक्शन का रेसिप्रोकल फाइंड करो, तो आप बोलोगे सर रेसिप्रोकल फाइंड करना है यानी कि one upon f x find करना है। आंसर बोल दोगे सर आंसर हो जाएगा वन अपॉन एक्स। क्या इसको लिखने का कोई तरीका हो सकता है? जी है तरीका। कैसे लिखोगे सर? तो हम इसको लिखते हैं वन अपॉन एफ ब्रैकेट के अंदर क्लोज्ड और फाइनली यहां पे एक्स लिखते हैं जो कि बराबर होगा आपके वन अपॉन एक्स के। इस तरीके से आप आंसर को फ्रेम करते हैं। वन अपॉन एफ ब्रैकेट के अंदर x is equals to how much, one upon x. क्या हो गया? ये आपके फंक्शन का रेसिप्रोकल हो गया। भैया फंक्शन एफ था तो उसका रेसिप्रोकल क्या होगा, वन अपॉन एफ होगा। जो वेरिएबल था उस वेरिएबल को आप इस तरीके से लिखते हैं तो आंसर आपके पास बन जाता है one upon x. I hope ये चीज क्लियर है, कहीं पे कोई भी थोड़ा सा भी कंफ्यूजन नहीं है। बहुत बढ़िया। तो reciprocal of function I hope आपको क्लियर है, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और समझते हैं एक और चीज जो कि कहलाता है multiplication of function by a scalar. यानी कि आप एक फंक्शन को मल्टीप्लाई करते हैं किससे, एक स्केलर नंबर से। बहुत सिंपल है, ध्यान से सुनना। मान लो एक फंक्शन ले लेते हैं अपन एफ एक्स जिसकी वैल्यू है अपने पास एक्स स्क्वायर। क्या ले लिया अपन ने फंक्शन? फंक्शन ले लिया एफ एक्स जिसकी वैल्यू है अपने पास एक्स स्क्वायर, और मैंने बोला कि दोनों तरफ आप फोर से मल्टीप्लाई कर दो। तो आप बोलोगे सर फोर क्या है, एक स्केलर नंबर है, भैया वेक्टर है क्या, कोई उसकी डायरेक्शन है क्या? नहीं है। तो आप दोनों तरफ फोर से मल्टीप्लाई कर दो तो यहां पे फोर एफ एक्स हो गया, यहां पे फोर एक्स स्क्वायर हो गया, सही बात है, यहां पे फोर एफ एक्स हो गया, वहां पे फोर एक्स स्क्वायर हो गया। हाँ सर मल्टीप्लाई हो गया, पर क्या सर इसी चीज को लिखने का कोई और अलग अंदाज है क्या? हाँ जी अंदाज है, सुनिए। तो फोर जो है बेसिकली फंक्शन एफ में मल्टीप्लाई हुआ है, तो अपन इसको लिखेंगे फोर एफ। क्या लिखेंगे अपन? फोर एफ एक्स। इस तरीके से अपन लिखेंगे। इसका इंटरप्रिटेशन क्या समझेंगे हम? हम इंटरप्रिटेशन समझेंगे कि हमने फंक्शन एफ को मल्टीप्लाई किया है चार से, चार एक स्केलर नंबर है, इसीलिए यहां पे भी एक्स स्क्वायर को हमने मल्टीप्लाई किया है चार से, आंसर बना है कितना, चार एक्स स्क्वायर। I hope चीजें क्लियर हैं।
कहीं पे कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो जितने भी ऑपरेशंस मुझे आपको सिखाने थे ना, उतने ऑपरेशंस मैंने आपको यहाँ पे सिखा दिए। अब कुछ ऐसी चीजें बचती हैं जिनका डिस्कशन तभी हो सकता है जब क्वेश्चन आते हैं, और कोई भी वीडियो अधूरा है मैथ्स का अगर उसमें क्वेश्चन नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस या एग्जाम्पल्स जो कि बेस्ड हैं आपके ऑपरेशन ऑफ फंक्शन पे। तो सर कौन सा एग्जाम्पल आज लेके आए हो आप? तो ये है आपके सामने सबसे पहला एग्जाम्पल, ये है एग्जाम्पल नंबर 16। आई थिंक आपके NCERT बुक का ही है। क्वेश्चन बड़ा आसान है भैया, आपको फंक्शन fx दिया गया है जो कि x स्क्वायर है, आपको फंक्शन gx दिया गया है जो कि 2x प्लस वन है। दिख रहा है क्या? दोनों के दोनों फंक्शंस आपके रियल फंक्शन है। आपसे बोला जाता है कि हमें ये सारी चीजें जो है फाइंड करके दिखाइए। दिखने में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है पर है बड़ा आसान सा। चलो बेसिक बातों से शुरू करते हैं। हमारे पास फंक्शन fx जो है ये कौन है? सर ये हमारे पास x स्क्वायर है, सही बात है। हमारे पास फंक्शन gx जो है ये कौन है? सर हमारे पास ये 2x प्लस वन है, सही बात है। सबसे पहले हमें डिमांड की गई है कि f ऑफ g x find करो। क्या डिमांड की गई है? सबसे पहले हमें डिमांड की गई है, इस तरीके से लिखा है उन्होंने, f प्लस जी को ऐसे लिखा, एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में x लिख दिया। अरे सर ये तो वो अंदाज है जहां पे फंक्शन का क्या करते हो आप, एडिशन करते हो, इसीलिए तो मैंने सिखाया था। तुम्हें क्या लगा समय वेस्ट कर रहा हूं मैं? नहीं भाई, सिखाना था। तो इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है कि जो आपका फंक्शन fx है, जो आपका फंक्शन gx है, उन दोनों को ऐड कर दो। कैसे ऐड करोगे? तो देखो जरा इधर, आप लिखोगे कि ये हो गया fx और ये हो गया gx, दोनों को कर दिया हमने ऐड। तो चलो करते हैं ऐड। Fx कितना है? X स्क्वायर है। Gx कितना है? 2x प्लस वन है। तो fx हो गया आपके पास x स्क्वायर, gx हो गया आपके पास 2x प्लस वन, आपने यहां पे लिख दिया, बहुत जबरदस्त। अब x स्क्वायर और 2x प्लस वन को करना है ऐड। लो सर कर दिया ऐड। क्या यहां पे कोई आइडेंटिटी देख पा रहे हो आप? नहीं देख पा रहे हो? मैं आपको दिखाता हूं। अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो आपने बचपन में आइडेंटिटी पढ़ी थी। ये हो गया आपके पास x का होल स्क्वायर, ये हो गया 2 टाइम्स ऑफ x इंटू वन, और ये जो 1 है आपके पास ये हो गया 1 का होल स्क्वायर। आई आइडेंटिटी याद, a square plus b square two a b, जहां पे a हो गया आपके पास x, b हो गया आपके पास 1। अब ग्यारहवीं के बच्चे हो, एकदम बेसिक में जाके नहीं कोई मतलब है नहीं। पीसीएम आपने लिया है, कॉमर्स प्लस मैथ्स आपने लिया है, तो यहां पे सभी बच्चे गेस कर सकते हैं कि a square two A B plus B का स्क्वायर ये बनता है। यानी कि हम यहां पे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर। बात हो गई खत्म। तो यहां पे हमें ये दिया गया था, यहां से हमने ये बनाया, दोनों को ऐड किया और फिर जाके हमने आइडेंटिटी लगाई और एक हमने आंसर बनाया। अगर आप यहां तक लिख के आओगे ना एग्जाम में, तब जाके आपको इस क्वेश्चन में फुल मार्क्स मिलेंगे। बहुत बढ़िया, आई होप आप चीजें समझ रहे हैं। अभी दूसरी चीज उसने हमसे डिमांड की थी f माइनस जी एक्स। चलो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। क्या डिमांड किया था उसने?
उसने हमसे डिमांड किया था कि भैया f माइनस जी बाहर है और अंदर जो है हमारे पास x है। इसका मतलब समझते हो ना आप? हाँ जी समझते हैं सर। इसका मतलब है कि ये है f ऑफ़ x, ये है माइनस जी ऑफ़ x। क्या है ये? है f ऑफ़ x, ये है माइनस जी ऑफ़ x। भाई सब्सट्रैक्शन है, इसी तरीके से तो लिखते हैं। F ऑफ़ x कितना है? F ऑफ़ x sir ये रहा, कितना है f of x? X square है। G ऑफ़ x कितना है सर? G ऑफ़ x ये रहा, 2x प्लस वन है, यानी कि x स्क्वायर में से आप 2x प्लस वन को घटा रहे हो, घटा दो भाई। जैसे ही घटाओगे तो ये बनेगा x square minus two x minus one. आपने फंक्शन का क्या किया? सब्सट्रैक्शन कर लिया। यहां पे कोई आइडेंटिटी नहीं बन रही है तो आप यहां पे इतना ही लिख दोगे, आपके क्वेश्चन में पूरे नाम नंबर जो है मिल जाएंगे। बहुत बढ़िया, चलो दो काम तो कर लिए, अभी तीसरा और चौथा काम भी कर लेते हैं। तीसरे काम के लिए जगह नहीं है तो इधर आ जाते हैं। यहां पे हमें लिखा गया है कुछ इस तरीके से लिखा गया है। क्या लिखा गया है कि ये ऐसे f और g इधर बना है और यहां पे x बना है। मतलब तो आप समझते हो, इसका मतलब ये है कि फंक्शन fx यहां पे मल्टीप्लाई होगा हमारे फंक्शन gx से। अब जल्दी बताओ फंक्शन fx कितना है? फंक्शन fx x स्क्वायर है, फंक्शन gx कितना है? 2x प्लस वन है, यानी कि यहां पे x स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा आपके 2x प्लस वन से। सॉल्व करते हैं इसको। जब सॉल्व करोगे तो यहां पे x स्क्वायर सबसे पहले मल्टीप्लाई होगा 2x से, फिर बीच में प्लस आएगा, फिर x स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा 1 से। X स्क्वायर जब 2x से मल्टीप्लाई होगा ये बनेगा 2x क्यूब, x स्क्वायर जब 1 से मल्टीप्लाई होगा बनेगा x स्क्वायर। तो आपके फाइनल आंसर जो है आपके पास बन चुका है ये, वेरी सिंपल। और लास्ट पार्ट पे आ जाते हैं जो उसने हमसे पूछा था। उसने हमसे लास्ट पार्ट में पूछा था f अपॉन जी एक्स। क्या पूछा था उसने हमसे? उसने हमसे पूछा था f अपॉन जी एक ब्रैकेट के अंदर और दूसरे ब्रैकेट के अंदर उसने पुट किया था x। इसको सॉल्व करोगे तो ये बनेगा f of x upon g of x। अब f ऑफ x कितना होता है देखिए जरा, f ऑफ x आपके पास गिवन है वो x स्क्वायर है, g ऑफ x कितना है 2x प्लस वन है। तो यहां पे f ऑफ x की जगह आपने x स्क्वायर रख दिया, g ऑफ x की जगह आपने 2x प्लस वन रख दिया। लो भाई आपने फंक्शन को यहां पे लिख दिया, यह आपका क्वेश्चन हो गया। बस यहां पे एक छोटी सी चीज आपको ध्यान रखनी पड़ती है, जैसा कि आप जानते हैं कि फंक्शन को जब भी फ्रैक्शन में लिखते हो तो उसका जो डिनोमिनेटर है वो कभी भी जीरो नहीं बनना चाहिए। यानी कि हम यहां पे लिखेंगे कि हमारा जो 2x प्लस वन है वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर हमारा 2x प्लस वन जीरो के बराबर नहीं होगा, इसका मतलब यह है कि हमारा x जो है, सॉरी हमारा जो 2x है वो माइनस वन के बराबर नहीं होगा, वन को उस तरफ ले गए, इसका मतलब जो है हमारा x जो है वो कभी भी माइनस वन बाई टू के बराबर नहीं होगा। तो इसको लिखने के बाद ये चीज लिखना कंपलसरी है, क्योंकि हमें बताना पड़ेगा कि हमारे x क्या हो सकते हैं और क्या नहीं हो सकते हैं। बाकी क्वेश्चंस में x पे कोई लिमिट नहीं आ रही थी, यहां पे x पे लिमिट आ गई क्योंकि आपका डिनोमिनेटर जो है वो जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि किसी भी फ्रैक्शन में denominator can never be zero. इसका मतलब 2x plus one can not be equal to zero, इसका मतलब x is not equal to minus one by two. ये सारी बातें आपको इस क्वेश्चन में मेंशन करनी पड़ेगी। तो एग्जाम्पल बहुत सिंपल था और मैंने एक ही एग्जाम्पल के अंदर आपको चारों के चारों ऑपरेशंस करके देखा है। आई होप आपको क्लियर है।
इसको भी लिख लो फटाफट वीडियो पॉज करके, और यहाँ पे आके इस चीज को भी लिख ही लो वीडियो पॉज करके। बहुत बढ़िया, चलो तो एक सिंपल सा एग्जांपल अपन ने कर लिया, थोड़ा सा और लेवल बढ़ाते हैं। लेवल क्या, सिंपल ही क्वेश्चंस हैं अभी, और आते हैं अपन एग्जाम्पल नंबर 17 पे। एग्जाम्पल नंबर 17 एग्जैक्टली सेम है आपके एग्जाम्पल नंबर 16 जैसा, बस यहाँ पे फंक्शन fx और gx change है। टेंशन मत लो, फिर भी अपन करेंगे जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और फिर ढेर सारे होमवर्क क्वेश्चंस लाया हूं जिनको आपको मैं दे दूंगा और उनको आप खुद से अटेम्प्ट कर लीजिएगा। चलिए तो क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहला फंक्शन यहाँ पे fx कितना गिवन है जल्दी बताओ। आपका fx जो गिवन है वो है अंडर रूट एक्स, दिख गया क्या? बहुत बढ़िया। gx कितना गिवन है, तो gx जो आपके पास गिवन है वो है आपके पास x। ठीक है, क्या मांगा जा रहा है आपसे? सबसे पहले आपसे ये मांगा जा रहा है, यानी कि आपसे बोला जा रहा है f प्लस g ऐसे ब्रैकेट के अंदर, दूसरे ब्रैकेट के अंदर x। मतलब समझते हो ना इसका, इसका मतलब है कि आपको फंक्शन fx को फंक्शन gx में ऐड करना है। तो चलो भाई फंक्शन fx को gx में ऐड कर देते हैं। फंक्शन fx आपके पास क्या है, अंडर रूट x है, फंक्शन gx क्या है आपके पास x है, तो यहां पे आपने दोनों को ऐड कर दिया, आपके पास जो है आंसर आ गया। इसके अलावा कुछ करना है क्या? नहीं करना। चलो दूसरे पार्ट में आ जाते हैं। दूसरे पार्ट में उसने क्या बोला, यहां पे उसने f माइनस जी डाल दिया, यहां पे उसने x डाल दिया। तो अपन क्या बोलेंगे, अपन बोलेंगे अरे ये तो डिफरेंस ऑफ फंक्शन है, तो इसको ऐसा लिख दो f of x minus g of x। अब एक बात बताओ, f ऑफ x कितना है, ये रहा f of x under root x, g x कितना है, x है, तो बस यहां पे रख दो, ये हो गया under root x minus x, आपके पास आंसर आ चुका है under root x minus x. Simple type के क्वेश्चन है। चलो बहुत बढ़िया, तीसरे पार्ट पे आ जाओ। तीसरे पार्ट पे उन्होंने आपसे क्या मांगा, तीसरे पार्ट पे उन्होंने बोला है कि हमको ये फाइंड करके दिखाओ f ऑफ जी एक ब्रैकेट के अंदर दूसरे ब्रैकेट के अंदर x, यानी कि इसको सॉल्व करोगे तो इसका मतलब ये होगा मल्टीप्लाई है, यानी कि fx जो है मल्टीप्लाई होगा आपके gx के साथ। fx कितना है, ये देखिए fx आपके पास अंडर रूट x है, gx कितना है, gx आपके पास x है, तो under root x into x। इसको सॉल्व कर सकते हैं क्या? यस, इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। कैसे देखो, अंडर रूट x का मतलब होता है x की पावर वन बाई टू और x का मतलब होता है x की पावर वन। अब देखो बेस सेम है, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है तो एक्सपोनेंट ऐड हो जाते हैं, ये क्लास 9 से आप सीखते आए हैं। तो बेस सेम है, एक्सपोनेंट ऐड हो गए, यानी कि वन बाई टू प्लस वन आपने कर दिया। आपने इसको सॉल्व किया तो x की पावर आपके पास क्या आएगी, थ्री बाई टू आएगी। इसकी मदद से आपने दोनों फंक्शन का क्या किया, मल्टीप्लीकेशन जो है बड़े ही आसान तरीके से निकाल लिया। आई होप कहीं पे कोई इशू आपको नहीं है। चलो बहुत बढ़िया, अभी लास्ट पार्ट पे आ जाओ, एफ ऑफ जी एक्स, समझ गए ना, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फंक्शन का डिवीजन है, एफ ऑफ जी ऐसे है और यहां पे x है, यानी बेसिकली आप फंक्शन fx को डिवाइड करोगे फंक्शन gx से। बहुत सिंपल सा काम हो गया ये तो। फंक्शन fx कितना है, फंक्शन fx आपके पास अंडर रूट x है, फंक्शन gx कितना है आपके पास x है। लो भाई काम आसान हो गया। अंडर रूट x कितना होता है, रूट x होता है x की पावर वन बाई टू, x कितना होता है x की पावर वन। सॉल्व करोगे, कैसे सॉल्व करोगे, बड़ा आसान काम है।
बेस जो है सेम है, एक्सपोनेंट क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, बिकॉज बीच में क्या है, डिवीजन है, यानी कि बेस सेम है तो x, तो exponent minus one by two minus one, solve करोगे तो x की वैल्यू आपको क्या मिलेगी, आपको वैल्यू मिल जाएगी माइनस वन बाई टू। इतना आपने काम कर लिया, क्वेश्चन आपका खत्म हो गया। तो ये बहुत बेसिक ऑपरेशंस मैंने आपको करवाए हैं, सीखने जरूरी है क्योंकि एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन तीन या चार नंबर में जरूर आपको कहीं ना कहीं मिल जाएंगे और पूछते ही हैं। और इन क्वेश्चन में ना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल सा आपको फटाफट ऑपरेशंस करने हैं, नंबर आ गए। चलिए तो एग्जांपल नंबर 17 आई होप आपको क्लियर है। अभी कुछ क्वेश्चंस में आपको जो इन टाइप के क्वेश्चंस करवाए हैं ना, इन्हीं टाइप के क्वेश्चन में कुछ ऐसे आसान आसान क्वेश्चन है जिनको एज अ होमवर्क मैं आप पे डालता हूं, आप उनको सॉल्व करिएगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछिएगा, ठीक है। चलो कुछ क्वेश्चंस आप पे डाल देते हैं, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन आप पे डाल देता हूं मैं, आप इसको ईमानदारी से सॉल्व करना, आपसे सॉल्व होगा, ठीक है। सारे पार्ट्स करने हैं आपको, पांच के पांच पार्ट। कुछ हिंट दे देता हूं मैं जिससे कंफ्यूजन ना हो जाए, देख लो। अच्छा, इसमें एक पार्ट मैं सॉल्व कर दूंगा। देखो जैसे कि यहाँ पे f प्लस जी एक्स है, तो इसका मतलब ये है कि आप बेसिकली इन दोनों फंक्शन का क्या करोगे, एडिशन करोगे। यहाँ पे f माइनस जी है, इसका मतलब दोनों फंक्शन का क्या करना, सब्सट्रैक्शन करना। यहाँ पे f इंटू जी है, मतलब दोनों फंक्शन का क्या करना, मल्टीप्लीकेशन करना। F ऑफ जी है, सॉरी f अपॉन जी है, यानी कि दोनों फंक्शन का क्या लेना, क्वेश्चन लेना, डिवीजन करना। और लास्ट पार्ट में कुछ इस तरीके से दिया है, तो ये पार्ट मैं सॉल्व कर देता हूं। यहां पे उन्होंने बोला है कि हमको निकालना है वन बाई एफ इस तरीके से और दूसरे ब्रैकेट में x है, तो इसका मतलब ये है कि ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा वन अपॉन एफ एक्स, मैंने आपको सिखा दिया है, यानी कि ये फंक्शन का रेसिप्रोकल हो गया। फंक्शन एफ एक्स देखो क्या है, फंक्शन एफ एक्स आपके पास कुछ ये है वन अपॉन एक्स प्लस फोर। देखो जरा फंक्शन एफ एक्स क्या है, वन अपॉन एक्स प्लस फोर है, ठीक है। क्या लेना है उसका रेसिप्रोकल, लिखते हैं कि फंक्शन एफ एक्स जो है हमारे पास वन अपॉन एक्स प्लस फोर है, तो दोनों साइड रेसिप्रोकल ले लो। देखो इस साइड रेसिप्रोकल ले लोगे तो वन अपॉन एफ एक्स बनेगा और वन अपॉन एक्स प्लस फोर का रेसिप्रोकल लोगे तो क्या बनेगा भैया, इधर वन अपॉन एफ एक्स आ गया, इधर ऑलरेडी रेसिप्रोकल है तो एक बार और रेसिप्रोकल लोगे तो क्या बन जाएगा, वो आपके पास एक्स प्लस फोर बन जाएगा। तो बात खत्म हो गई, वन अपॉन एफ एक्स हमको कितना मिला, हमको एक्स प्लस फोर मिल गया, हमने उसका रेसिप्रोकल फाइंड कर दिया। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी कई बार आपको एग्जाम में कंफ्यूज कर जाते हैं, आप उनको सॉल्व नहीं कर पाते हैं। बट जो बाकी पहले चार पार्ट्स मैंने एज अ होमवर्क दिया है उसको डेफिनेटली आपको करना है, तो जरूर करिएगा, ठीक है। चलो बढ़िया, अब इस क्वेश्चन को करने के बाद एक और क्वेश्चन पे अपन कूद पड़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन अगेन आपके लिए होमवर्क है, आपको खुद करना है, कुछ नहीं करना, दोनों फंक्शन को ऐड करना है, दोनों फंक्शन को सब्सट्रैक्ट करना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है और दोनों का क्या निकालना है, क्वेश्चन जो है निकालना है। सिंपल क्वेश्चन है, इसीलिए दे रहा हूं, टफ बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। जरूर करना, आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर डालना, ठीक है, उसको जरूर चेक करता हूं मैं, ऐसा नहीं है कि देखता नहीं। फिलहाल इस क्वेश्चन के बाद एक ये क्वेश्चन जो है यहां पे देखिए, अरे पीछे तो नहीं आ गए, पीछे आ गए क्या, नहीं नहीं पीछे आ गए कि आगे आ गए, एक बार चेक कर लेता हूं, अपन पीछे आ गए, रुको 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 रुको, हाँ इधर आ जाते हैं अपन इस क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन डिस्कस कर लिया था, ये क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो इस क्वेश्चन के अपन जो है पहले तीन पार्ट्स पे नहीं करवा रहा हूं, मैं चौथा, पांचवा और छठवां पार्ट करवा रहा हूं। भाई पहले तीन पार्ट्स क्यों नहीं करवा रहे हो सर? दोनों फंक्शन का एडिशन है, यहां पे दोनों फंक्शन का सब्सट्रैक्शन है, यहां पे दोनों फंक्शन का क्या है, मल्टीप्लीकेशन है। अब ये तो कर सकते हैं ना, तो सर वीडियो में लाते क्यों हो जब हमको करना है? इसका टाइप बता दिया है, प्रैक्टिस भी जरूरी है, इसीलिए क्वेश्चंस लेके आया हूं। हाँ, हम ये आखिरी के तीन पार्ट्स करते हैं जिससे अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी रहे। लो सिक्स्थ पार्ट तो करेंगे नहीं, दोनों फंक्शन का क्या है, सब वो है, क्वेश्चन है, डिवीजन है। अपन इसको फोर्थ और फिफ्थ पार्ट को करेंगे। आ जाइए, तो फोर्थ पार्ट में आपको बोला गया है, क्या बोला गया है फोर्थ पार्ट में आपको बोला गया है कुछ इस तरीके से, अंदर लिखा है एफ एफ और यहां पे लिखा है आपके पास एक्स। सर ये क्या मतलब है एफ एफ एक्स, ये क्या लिख दिया सर? सुनिए, इसका मतलब ये है, देखो जब हमने लिखा था एफ जी एक्स, ध्यान से सुनो, जब हमने लिखा था एफ जी एक्स, इसका मतलब ये था कि फंक्शन एक्स जो है आपके है, इसका मतलब ये था ना। अब यहां पे दोनों जगह f हो गया, इसका मतलब ये है कि फंक्शन fx जो है आपके फंक्शन fx से क्या है, मल्टीप्लाई में है। फंक्शन fx क्या है, under root x plus two है, बहुत बढ़िया। दूसरा फंक्शन x क्या है, ये भी under root x plus two है, बस दोनों को मल्टीप्लाई करना है। भैया सेम चीज जब मल्टीप्लाई होती है तो उसका क्या हो जाता है, उसका होल स्क्वायर हो जाता है। यानी कि यहां पे क्या करेंगे, यहां पे आप under root x plus two का होल स्क्वायर कर देंगे। अब एक बात बताओ, under root x plus two का होल स्क्वायर का मतलब यह है कि आंसर कितना मिलेगा, आंसर आपको x plus two यहां पे मिल जाएगा। लो बात हो गई खत्म, हमने आंसर निकाल लिया। तो f f x का मतलब क्या होता है, बेसिकली सेम फंक्शन को आप दो बार मल्टीप्लाई करते हैं। अच्छा मान लो अंदर तीन बार f हो जाते हैं, f f f x, इसका मतलब यह होगा कि एक ही फंक्शन को आप तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे। आप इसको ऐसा भी सोच सकते हैं कि f f x है बेसिकली फंक्शन x का, फंक्शन एफ एक्स का होल स्क्वायर होगा। अगर अंदर तीन बार होता तो फंक्शन एफ एक्स का होल क्यूब होता, अंदर चार बार होता तो फंक्शन एफ एक्स का होल पावर फोर होता। मैं समझा देता हूं, सुनिए। अगर यहां पे हमने ऐसे लिख दिया एफ एफ एक्स, तो इसका मतलब समझिएगा, इसका मतलब यह होता है कि फंक्शन एफ एक्स का आप क्या कर रहे हैं, आप जो फंक्शन एफ एक्स का होल स्क्वायर कर रहे हैं। वहीं पे अगर मान लो अंदर एफ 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 और इस तरीके से एक्स हो जाए, इसका मतलब ये है कि आपका जो फंक्शन एफ एक्स है आप इसका क्या कर रहे हैं, आप इसका होल क्यूब कर रहे हैं। चार कर दोगे तो चार पावर चढ़ जाएगी, पांच कर दोगे तो पांच पावर चढ़ जाएगी। इस तरीके से आप एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग बना सकते हैं। सिंपल चीज है, टफ नहीं है, ठीक है। चलो इस पार्ट पे डील कर लेते हैं, फिफ्थ वाला पार्ट। फिफ्थ वाला पार्ट और आसान है। फिफ्थ वाले पार्ट में आपको बोला गया है कि यहां पे g है, यहां पे भी g है और दूसरे ब्रैकेट में x है। मतलब समझ ही गए होंगे आप क्या मतलब है सर इसका। इसका मतलब यह है कि gx वाला फंक्शन आपके gx वाले फंक्शन से मल्टीप्लाई होगा। और अगर आप डायरेक्ट मतलब समझ गए होंगे तो डायरेक्ट मतलब यह है कि बेसिकली आपके gx वाले फंक्शन का क्या होगा, gx वाले फंक्शन का होल स्क्वायर होगा। तो दोनों ही तरीके से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो gx वाला फंक्शन है क्या सर? gx वाला फंक्शन आपके पास ये है, यानी कि वो है under root four minus x square. इसका मल्टीप्लाई आप करेंगे under root four minus x square से। अब दोनों तरफ जब मल्टीप्लाई करोगे तो बेसिकली ये जो पूरा टर्म है इसका क्या होगा, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। ये अरे सेम चीज है तो होल स्क्वायर तो होना बनता है ना।
यानी कि यहां पे आप लिखोगे under root four minus x square का क्या, इसका भी होल स्क्वायर। सॉल्व करोगे तो क्या आंसर आएगा, आंसर आएगा आपके पास फोर माइनस एक्स स्क्वायर। बस इतना कर दोगे, क्वेश्चन क्या हो गया, खत्म हो गया। क्या इससे ज्यादा करना है? नहीं करना है, इतना ही करना था। एंड I hope आप समझ चुके होंगे। यहां पे आप डायरेक्ट भी देख सकते थे, भैया जी वाले फंक्शन का होल स्क्वायर हो रहा है, यानी कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आपका जी वाला फंक्शन क्या है, under root four minus x square है, इसका आप होल स्क्वायर कर रहे हो। जब इसका होल स्क्वायर आप करोगे तो आपके पास आंसर कितना आएगा, आंसर आपके पास आ जाएगा four minus x square. Answer आ गया फोर माइनस एक्स स्क्वायर। देख लो, इधर से भी सेम, इधर से भी सेम, और कुछ करना है क्या? नहीं करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी कई बार आपको एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। मेरा काम था बताना, मैंने बता दिया। और ये सिक्स्थ वाला पार्ट तो आप बड़े ही आसान तरीके से कर ही सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले वाले सवाल पे। और अगला सवाल आपके पास कहां गया, बदला कि नहीं बदला? नहीं बदला, रुको रुको बदलते हैं, ये रहा। हाँ जी, तो सवाल कुछ इस प्रकार है, let f be the exponential function. आपका f क्या है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। Let g be the logarithmic function. F है एक्सपोनेंशियल फंक्शन, g है लॉगरिथमिक फंक्शन। अब तुम मुझसे ये पूछोगे कि सर एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या होता है, सर लॉगरिथमिक फंक्शन क्या होता है, तो पहले समझा देता हूं। देखिए एक्सपोनेंशियल फंक्शन, अगर मैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन को fx बोलूं तो मेरा जो fx है ना वो e की पावर x है, याद है, समझाया था मैंने। और मैं अगर g लॉगरिथमिक है तो gx को बोल देता हूं, क्या बोलूंगा लॉगरिथमिक फंक्शन को, लॉग x। क्या बोलूंगा, लॉग x। और मैंने बताया था, क्या बताया था सर, कि log x जो होता है लॉगरिथमिक फंक्शन होता है, और अगर इसके बेस में तो कुछ होता है, और अगर बेस में तो उसने कुछ बोला ही नहीं बेस क्या लो, अगर उसने नहीं बोला बेस क्या लो तो आप जानते हैं कि बेस क्या लेना है, ई लेना है। और जब बेस ई होता है तो जनरली उसको अपन दिखाते ही नहीं है। ये सारी बातें मैं डिस्कस कर चुका हूं आपसे। फिलहाल तो अपन ने फंक्शन fx gx लिख दिया। पहला सवाल, उसने हमसे पहला सवाल पूछा कि आप ना हमें ये बताइए f प्लस जी, और यहां पे उसने ले दिया वन। लो, अभी तक तो तुम वेरिएबल में खेल खेलते थे, अभी उसने वेरिएबल की जगह एक कांस्टेंट डाल दिया वन। कोई बात नहीं सर, इसका मतलब क्या है, फंक्शन का एडिशन। और यहां पे जो चीज लिखते थे आप वो फंक्शन का इनपुट होता था। जैसे यहां पे x लिखते थे तो वो x f के साथ और g के साथ जाता था। आज यहां पे आपने वन लिख दिया तो ये वन f के साथ और g के साथ जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये बनेगा f of one plus g of one. क्या बनेगा ये, ये बनेगा f of one plus g of one. Simple सी बात भाई, एडिशन है ना, इनपुट क्या है, इनपुट वन है तो वन f के साथ f of one, one g के साथ g of वन, बीच में प्लस का साइन है तो उनका एडिशन, बात खत्म। अब सॉल्व कैसे करोगे, तो यहां पे यह है फंक्शन e की पावर x, तो यहां पे जब तुमने वन रखा तो e की पावर वन हो गई, कोई दिक्कत की बात ही नहीं। Gx है log x, log x का मतलब log और यहां पे पहुंच गया वन। अब इतना ज्ञान तो आपको होगा कि e की पावर वन आपको e देगा, और इतना ज्ञान आपको होगा कि log के अंदर अगर वन डलता है तो आंसर आपको जीरो मिलता है।
यानी कि e प्लस जीरो आपको आंसर कितना देगा, आपको आंसर e देगा। यानी कि पहले पार्ट का आंसर कितना आ गया, e आ गया। ये इंफॉर्मेशन बड़ी जरूरी थी कि लॉग ऑफ वन जो है हमेशा कितना देगा, हमेशा आपको जीरो देगा, कंपलसरी है ये। क्लियर है? बहुत बढ़िया। चलिए आ जाइए। तो यहां पे अपन ने फर्स्ट पार्ट को सॉल्व किया, सेकंड पार्ट पे आते हैं। सेकंड पार्ट में आपको बोला गया है, क्या बोला गया है, यहां पे f है, यहां पे g है और यहां पे बाहर जो है वन बैठा है। बड़ा ही आसान काम हो गया ये तो। फंक्शन दोनों का क्या है, मल्टीप्लीकेशन है। भाई मल्टीप्लीकेशन है तो बेसिकली पहले वन f के साथ जाएगा, फिर वन g के साथ जाएगा, दोनों क्या होंगे, मल्टीप्लाई होंगे। F of वन का मतलब क्या है, ये आपके पास फंक्शन एफ एक्स है, e की पावर x, इसमें वन पुट करना है तो e की पावर वन हो गई। या आपके पास g ऑफ वन है तो ये आपके पास gx है, log x, तो log के अंदर आपने क्या पुट कर दिया, आपने वन पुट कर दिया, बात खत्म हो गई। भाई e की पावर वन सभी लोग जानते हैं वन होता है, log one सभी लोग जानते हैं जीरो होता है, e into zero zero होता है, यानी कि आंसर कितना आ गया आपके पास जीरो हो गया, बात खत्म हो गई, हो गया सेकेंड पार्ट। अभी थर्ड पार्ट में देखोगे तो उन्होंने आपको थर्ड पार्ट में क्या बोला है, थर्ड पार्ट में उन्होंने बोला है कि भाई आपके पास जो है ना फोर एफ ऐसे है और यहां पे वन है, फोर एफ ऐसे है और यहां पे वन है। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे तो समझो, यहां पे वो स्केलर वाली चीज याद आ गई, जो यहां पे scalar multiplication of a function, यानी कि एक स्केलर नंबर, एक नंबर मल्टीप्लाई करते थे अपन फंक्शन में, यही चीज है। तो यहां पे जो आपका फोर है ये बेसिकली मल्टीप्लाई होगा किससे, फंक्शन की वैल्यू वन पे। तो फंक्शन की वैल्यू कौन से फंक्शन की, एफ वाले फंक्शन की। तो एफ वाला फंक्शन ई की पावर एक्स है, तो यहां पे क्या कर दोगे, ई की पावर वन, ई की पावर वन, वन होता है तो यहां पे बन गया फोर ई। अच्छा तुम ये तो नहीं कंफ्यूज हो रहे हैं ना कि ई कौन है, बताया था ना मैंने, ई जो है इसको क्या कहते हैं, यूलर्स कांस्टेंट कहते हैं। कितना होता है, 2.71 के पास कुछ इसकी वैल्यू होती है, तो इसमें कंफ्यूज मत हो जाना। तो सारे पार्ट क्लियर है, कंफ्यूजन तो नहीं है। सर लास्ट वाला पार्ट भी करवा दो, चलो इस पार्ट को यहां पे देख लेते हैं। उसने बोला है इधर, अरे पेन कहां गया भाई, हाँ ये रहा। उसने बोला है थ्री है, जी है और यहां पे आपके पास वन है। तो अगर आप इसको समझेंगे तो इसका मतलब यह है कि थ्री जो है मल्टीप्लाई हो रहा है जी ऑफ वन के साथ। समझाया था, अभी समझाया था। जी ऑफ वन का मतलब क्या है, तो भाई जी ऑफ वन का मतलब है लॉग एक्स है आपके पास जी वाला फंक्शन, उसमें इनपुट वन कर दीजिए, तो यहां पे हो जाएगा लॉग और यहां पे इनपुट आपने वन कर दिया। लॉग ऑफ वन होता है आपके पास जीरो, तो थ्री इंटू जीरो आपके पास कितना मिल गया, आपके पास मिल गया जीरो, बात खत्म हो गई। मालूम है ना लॉग ऑफ वन क्या होता है, जीरो होता है। लो भाई सिंपल सा क्वेश्चन। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी एग्जाम में काफी बार पूछे गए हैं। इनफैक्ट क्वेश्चंस, ये जो स्कूल वाले जो पेपर होते हैं ना, ये क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, क्योंकि स्कोरिंग नंबर है, बच्चों को इनका आइडिया नहीं होता है, बच्चे गलत कर देते हैं। अभी मैंने आइडिया दे दिया है तो गलत नहीं होगा। चलो।
ले लो इसका स्क्रीनशॉट, जरूरी चीज थी, ले लिया, बढ़िया। इसको भी हटा देते हैं और यहां पे आके इसको भी हटा देते हैं फिलहाल। तो ये क्वेश्चंस हो गए खत्म। अरे कहां गया अपना स्लाइड ही गायब कर दिया मैंने, रुको रुको आ गया। तो एक और क्वेश्चन पे आ जाए, चलिए एक और क्वेश्चन आपके सामने ये है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मजा आएगा सॉल्व करने में। देखिए तो यहां पे आपका फंक्शन, इसमें थोड़ा सा बस चेंज कर लेना, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। फंक्शन कुछ इस प्रकार है, मैं लिख देता हूं। आपके पास जो फंक्शन एफ एक्स है ये एक्चुअली है लॉग वन माइनस एक्स। क्या है function f, f x log one minus x, ठीक है। और फंक्शन जी एक्स जो आपको दिया गया है ये है आपके पास ये वाला एक्स। अरे ये वाला साइन देख के कुछ याद आ रहा है क्या? हाँ सर याद आ रहा है। ये वाला जो साइन होता है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का साइन होता है, मैंने पढ़ाया था। This is called the sign of greatest integer function. तो आपके पास function f x log one minus x है, आपके पास फंक्शन जी एक्स ये जी I F x है। अब जी I F x क्या होता है, जी I F x क्या होता है ये पिछली वीडियो में सिखाया था, इसमें भी रिवाइज करवाऊंगा, टेंशन मत लो। तो यहां पे सबसे पहली चीज आपसे बोली गई है कि ठीक है यार ये सब तो सही चल गया, हमें ना तुम ये बताओ कि f of g of x क्या होगा। क्या बोल रहे हैं वो? वो बोल रहे हैं कि f plus जी एक्स क्या होगा। यहां पे बेसिकली क्या होगा, दोनों फंक्शन का एडिशन होगा, कोई बड़ी बात तो है नहीं। डायरेक्ट आंसर निकाल दे क्या? चलो निकाल देते हैं, दोनों फंक्शन को ऐड कर दो। तो ये हो गया आपके पास log वन माइनस एक्स और ये हो गया आपके पास जी आई ऑफ एक्स। हम दोनों, हमने इनको क्या किया, दोनों को ऐड कर दिया, हमारे पास आंसर आ गया। बस इतना ही काम था, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा दूसरे पार्ट में क्या बोल रहे हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करो। क्या बोल रहे हैं दूसरे पार्ट में कि दोनों को मल्टीप्लाई करो। चलो मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहां पे क्या है, एफ जी अंदर है, एक्स बाहर है। इसका मतलब यह है कि एफ एक्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे जी एक्स में। अब एक बात बताओ, एफ एक्स कितना है, एफ एक्स, एफ एक्स कितना है, ये है, जी एक्स कितना है, ये है। तो एफ एक्स हो गया लॉग, अंदर क्या है वन माइनस एक्स, जी एक्स कितना है, जी एक्स ये है, जी I F x. तो यहां पे आपने ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया, आपके पास दोनों फंक्शन का क्या आ गया, मल्टीप्लीकेशन भी जो है आ गया, सिंपल पार्ट। अच्छा थर्ड पार्ट में देखो क्या है, थर्ड पार्ट में एफ ऑफ जी का क्वेश्चन है और फोर्थ पार्ट में जी ऑफ एफ का क्वेश्चन है। सॉल्व कर लेते हैं, ध्यान से देखिए। तो थर्ड पार्ट में अगर आप फोकस करेंगे, बहुत सिंपल है आपके पास थर्ड पार्ट, बस ध्यान से सुनिएगा क्या है थर्ड पार्ट में। थर्ड पार्ट में है आपके पास ऊपर है एफ ऑफ जी, क्लियर है, और यहां पे अंदर क्या है, अंदर एक्स है। इसका मतलब तो आप समझते ही होंगे, इसका मतलब ये होता है कि आपको एफ एक्स को डिवाइड करना है जी एक्स से। अब एफ एक्स देख लीजिए, एफ एक्स आपके पास ये है, जी एक्स आपके पास ये है, यानी कि ये हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा आपके पास लॉग, अंदर हो जाएगा वन माइनस एक्स, और जी एक्स, जी एक्स क्या है आपके पास ये है। तो इस तरीके से आपने कौन सा पार्ट निकाल लिया, आपने थर्ड पार्ट भी जो है यहां पे सॉल्व कर लिया, ठीक है। अभी फोर्थ पार्ट बचता है। अब देखो फोर्थ पार्ट ना बड़ा आसान काम है। देखो फोर्थ पार्ट में क्या बोला उसने, जी ऊपर दिया है, एफ नीचे दिया है और यहां पे एक्स दिया है। कायदे से मैं बताऊं तो इसका मतलब यह है कि बेसिकली आप जी को डिवाइड करते हो fx से। अब gx क्या है, तो gx तो आपके पास ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, fx आपके पास ये है। तो बस क्या करेंगे, हम यहां पे लिखेंगे कि यहां पे हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को log 1 माइनस x से डिवाइड कर दिया, हमारा आंसर जो है आ गया। सिंपल सी चीज है। तो यहां पे अपन ने सारे पार्ट्स को सॉल्व कर लिया, बड़ा आसान काम था। क्वेश्चन स्टार्ट होता है नीचे, यहां पे आपको सबसे पहली बार बोला गया है f of g of minus one find करिए। क्या फाइंड करिए, f plus g of minus one. ये है ना इंटरेस्टिंग पार्ट। क्या बोला गया है, चलो फर्स्ट पार्ट से डील करते हैं। उसने बोला कि f प्लस जी है और यहां पे आपके पास माइनस वन है, आप इसको सॉल्व करो। मैं आपको बोलूंगा आप ना इसको मत सॉल्व करो। तो सर किसको सॉल्व करें? अरे अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको f प्लस जी एक्स की वैल्यू निकाल के दिखाई थी। हाँ सर निकाल के दिखाई थी, इसी का यूज करते हैं। चलो आ जाओ। अभी थोड़ी देर पहले अपन ने लिखा था कि f plus g x, f plus g x की वैल्यू कितनी है, तो अभी क्या लिखा था अपन ने, हमने लिखा था ये है log 1 माइनस एक्स और ये है जी I F x, यही लिखा था ना, देख लो वेरीफाई कर लो, लिखा था। हाँ सर लिखा था, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो ऐसा करो ना, आपको इसकी वैल्यू चाहिए। हाँ सर वैल्यू चाहिए, तो ये देखो यहां पे बेसिकली इनपुट क्या है, माइनस वन है। यहां पे क्या बोल रहे हैं, इनपुट माइनस वन है। तो ये जो x है इसकी जगह क्या इनपुट कर दो, तो माइनस वन इनपुट कर दो। कहां पे, एलएचएस में भी आरएचएस में भी, बात खत्म हो जाएगी। इतना ही काम है। देखो ना भाई, f plus g minus one का मतलब ये है कि ये जो आपने f प्लस जी एक्स निकाला है इसमें x की जगह आप माइनस वन को इनपुट कर दीजिए। चलिए कर देते हैं। तो ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा f प्लस जी, यहां पे आपने माइनस वन इनपुट कर दिया, हर जगह माइनस वन इनपुट कर दो। तो यहां पे आपने बोला log one minus of minus one. अब यहां पे ध्यान देना, बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, अरे सर ये वाले ब्रैकेट मत यूज करो, आप काम बिगाड़ दोगे, सही बात है, ऐसा लिख देते हैं। यहां पे x माइनस वन है तो माइनस पहले से ही बैठा है और x की जगह माइनस आया है, तो ये वन माइनस ऑफ माइनस वन आएगा। ये छोटी छोटी बातें बहुत जरूरी होती है, वरना पूरी मेहनत खराब हो जाती है। और यहां पे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन किसका, माइनस वन का आएगा। अब देखिए जरा, देखिए तो आपका जो ये एलएचएस बन चुका है f plus g minus one, इसकी वैल्यू तो अपन को निकालनी है। अंदर देखिए यहां पे लॉग है, अब अंदर सॉल्व करोगे तो ये माइनस अंदर जाएगा, तो ये माइनस माइनस को काट के क्या बना देगा, प्लस बना देगा, तो ये वन प्लस वन हो गया। एक बात बताओ, greatest integer function minus one का क्या होगा? तो मैंने आपको सिखाया था कि कभी भी किसी इंटीजर का अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकालते हो तो आंसर एक इंटीजर आता है। तो माइनस वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या आएगा, माइनस वन आएगा, बात खत्म। ये चीज मैंने आपको सिखाई थी, इसीलिए अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। इसको आप सॉल्व करोगे तो चलो सॉल्व कर लो। तो एलएचएस बन चुका है f प्लस जी, यहां पे आपके पास माइनस वन है, इसको सॉल्व किया log वन प्लस वन ये बनता है आपके पास log टू, और यहां पे क्या है, यहां पे माइनस वन है। इतना आपने कर दिया है ना, तो आपका एक पार्ट खत्म होता है। अब log टू जीरो मत कर देना, सिर्फ log वन जीरो होता है, log टू जीरो नहीं होता है। इस तरीके से हमने क्वेश्चन का जो है एक पार्ट यहां पे सॉल्व किया। आई होप आपको समझ में आया। अभी बात खत्म नहीं होती है। अब वो बोल रहे हैं यार ये काम तो कोई भी कर लेगा, मैं भी कर लेता, मैंने सवाल बनाया है, तुम ना मुझे ये फाइंड करके दिखाओ क्या, एफ जी जीरो क्या फाइंड करके दिखाओ, एफ जी जीरो। ध्यान से देखना क्या बोल रहे हैं वो कि एफ और जी है और यहां पे ऐसे जीरो है। मैं आपको बोलूंगा अभी थोड़ी देर पहले अपन ने एफ जी एक्स फाइंड किया था, यानी एफ फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन जी फंक्शन के साथ, और उसको कुछ सॉल्व करके अपन ने ये निकाला था। देखिए हमने सॉल्व किया है, ये हमने फाइंड किया था जिसकी वैल्यू जो है हमें ये मिली थी। तो चलिए लिखते हैं, हमने देखा कि हमारा एफ जी ये एक्स कितना आया था, जल्दी वैल्यू लिख दूं तो आई थिंक ये आया था log one minus x multiplied by g of x, अच्छे से याद है मुझे। अब देखो वो बोल रहे हैं कि यहां पे ना तुम जीरो पुट करो, इनपुट क्या पुट कर दो भैया, एक्स की जगह क्या पुट कर दो, जीरो पुट कर दो, कर दो। तो ये काम सिर्फ एलएचएस में मत करना, जहां जहां एक्स है वहां वहां करना। तो चलो पुट करते हैं। तो यहां पे हो चुका है एफ जी, यहां पे जीरो, तो आरएचएस में भी जीरो, लॉग यहां पे क्या हो गया वन माइनस जीरो, यहां पे क्या हो गया जी I F zero. Solve करते हैं, लॉग वन माइनस जीरो का मतलब है लॉग वन। अच्छा जीरो का जी I F का मतलब क्या होता है, जीरो। सिखाया था ना मैंने कि किसी भी इंटीजर का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकालोगे आंसर वही इंटीजर मिलेगा। जैसे कि यहां पे जब मैंने माइनस वन डाला तो आंसर माइनस वन मिला, तो आंसर जीरो डाल, जब जीरो इनपुट किया तो आंसर जीरो मिलेगा। इनफैक्ट अगर आपको याद होगा लॉग वन भी जीरो होता है, यानी कि ये जीरो इंटू जीरो हो गया, आंसर कितना मिला, आंसर जीरो मिल गया। लो और आसान काम हो गया, ऑल्दो फर्क नहीं पड़ता, एक जीरो होता तो भी आंसर जीरो आया, लॉग वन भी जीरो हो गया तो भी आंसर जीरो ही आएगा, कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा उससे। चलो बढ़िया, ये पार्ट भी समझ गए? हाँ सर समझ गए। तो ऐसा करते हैं कुछ और पार्ट्स पे आ जाते हैं। कुछ और पार्ट्स क्या है आपको यहां पे फाइंड करना है। अब उसने बोला ये भी कर लोगे, ये फाइंड करो f of g of minus one. क्या फाइंड करो, f of g of minus one. मैं बोलूंगा अरे f of g of x मैंने आपके लिए फाइंड किया है, देखिए f of g of x मैंने आपके लिए फाइंड किया है log one minus x upon g I of x. इसी का यूज करेंगे हम। हम बोलेंगे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले f of g of x find किया था, जो कि कितना था, जो कि हमारे पास था लॉग वन माइनस एक्स, और नीचे क्या था, नीचे था अपने पास, अरे गलत साइन बना दिया मैंने, नीचे था अपने पास ये। इसको अपन को सॉल्व करना है। देखो सॉल्व करने में क्या करना है, उसने बोला है अंदर इनपुट होना चाहिए माइनस वन। इसका मतलब वो ये बोल रहे हैं कि ये एफ ऑफ जी है और यहां पे इनपुट आप क्या कर दीजिएगा, माइनस वन इनपुट कर दीजिएगा। आप समझ ही गए ना, जहां एक्स है वहां क्या कर दो, वहां पे माइनस वन कर दो, कर दो भाई इनपुट कर दो, हर जगह इनपुट कर दो। तो ये हो गया log one minus of minus one. अब ये चीज समझ जाना, अब दूसरी बार नहीं समझाऊंगा। और नीचे माइनस वन हो गया। इसको आप सॉल्व करेंगे, ऊपर क्या बनेगा, ऊपर बनेगा ये देखिए, ये बना वन प्लस वन, और नीचे क्या बनेगा, मैं सिखा चुका हूं किसी भी इंटीजर का जीआईएफ आपको इंटीजर ही मिलेगा। आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा आपको लॉग टू, नीचे आपके पास माइनस वन है। इसको फर्दर आप सॉल्व करेंगे तो आंसर मिल जाएगा माइनस लॉग टू। आंसर क्या मिल जाएगा, माइनस लॉग टू। तो क्या सारे पार्ट्स हो गए? नहीं सर, एक और पार्ट बच गया। कौन सा पार्ट बच गया? ये वाला पार्ट बच गया। अब ऐसा करो ना, अच्छा चलो सर इस वाले पार्ट को भी सॉल्व कर ही दो, चलो कर ही देते हैं, इंटरेस्टिंग पार्ट है इसलिए सॉल्व कर रहा हूं। पहले तो ये देखना पड़ेगा जी ऑफ एफ है क्या, ठीक है। तो इसको यहां सॉल्व करें कि अगले पन्ने पे सॉल्व करते हैं, अगले पन्ने पे सॉल्व करते हैं। आ जाइए, ध्यान से देखिएगा। मुझे जितना याद है मैंने इसी वीडियो, अरे सर इसी क्वेश्चन के अंदर आपने इसकी वैल्यू निकाली थी। क्या निकाली थी? मैंने निकाली थी जी I F x और नीचे क्या था? नीचे था log of one minus x. यकीन नहीं हो रहा है तो वीडियो को पीछे करके चेक कर लो, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। वो बोल रहे हैं कि यहां पे ना आप ऐसा करिए ना, क्या करिए भाई, यहां पे आप वन बाई टू को पुट कर दीजिए। किसको पुट कर दीजिए? X की जगह आप वन बाई टू को पुट कर दीजिए। तो जहां जहां x दिख रहा है वहां वहां वन बाई टू होना चाहिए। तो न्यूमरेटर में भी क्या हो गया? न्यूमरेटर में भी वन बाई टू हो गया। डिनोमिनेटर में बात करेंगे तो लॉग ये क्या बन गया? वन माइनस वन बाई टू हो गया। सही बात है, सॉल्व करते हैं। अच्छा, वन बाई टू का मतलब क्या है सर? वन बाई टू का मतलब है zero point five. One by two का मतलब क्या है? Zero point five. नीचे देखेंगे आप तो नीचे एक बात बताइए, ये हो गया वन, ये हो गया one by two. One by two का मतलब अगेन जीरो पॉइंट फाइव। क्या आपको कभी भी ये मालूम है कि G I of zero, G I F of zero point five क्या होता है? मैंने सिखाया था कि अंदर जो नंबर आप रखते हो उसका जब जीआईएफ निकालते हो तो आंसर आपको मिलता है एक इंटीजर जो कि 0.5 से जस्ट छोटा होना चाहिए। वापस मैं मेरे शब्दों को रिपीट करता हूं, जब यहां पे आप जीआईएफ 0.5 निकाल रहे हो तो आपको आंसर मिलेगा एक इंटीजर जो कि 0.5 से जस्ट छोटा होना चाहिए। भैया ऐसा कौन सा इंटीजर है जो 0.5 से जस्ट छोटा है? तो आप में से सभी बच्चे आंसर करेंगे कि सर जीरो, जीरो वो इंटीजर है जो कि 0.5 से जस्ट छोटा है। यानी कि न्यूमरेटर में क्या बन गया? न्यूमरेटर में जीरो बन गया। जब आप बात डिनोमिनेटर की करेंगे तो डिनोमिनेटर में वन में से 0.5 घटाएंगे आपको 0.5 मिलेगा। अब देखो ऊपर जीरो नीचे कुछ भी हो, नीचे कुछ भी हो, हटाओ यार टेंशन, ऊपर जीरो है, न्यूमरेटर जीरो है, नीचे कुछ भी हो, फलाना हो ढिमकाना हो, आंसर कितना मिलेगा? आंसर जीरो मिलेगा। बात खत्म हो गई। मैंने आपके लिए पूरा क्वेश्चन भी सॉल्व किया और सारे के सारे पार्ट्स भी सॉल्व किए, और ये कहलाती है ऐसा मैथमेटिक्स जिसके क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। मालूम है ये क्वेश्चन खास क्यों है? लोग जो हैं इस क्वेश्चन को हल्के में ले लेते हैं, अरे हम भी कर देंगे, कौन सी बड़ी बात है। क्वेश्चन खास इसलिए है क्योंकि यहां पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको लॉग वाला फंक्शन क्लियर होना चाहिए, आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्लियर होना चाहिए, फिर उनके एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डिवीजन, क्वेश्चन सारी चीजें क्लियर होना चाहिए, तब जाके बनता है एक क्वेश्चन। तो एक क्वेश्चन जो होता है ना वो सिर्फ एक नहीं होता है, उसमें मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स होते हैं, और ये ना वैसा ही एक क्वेश्चन था। अब मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट का अलग से टाइम नहीं देता हूं क्योंकि वीडियो पॉज करके I hope आप चीजें लिख लेंगे। बड़ा क्वेश्चन था, बहुत सारी बातें थी, वीडियो का लेंथ जो है फालतू में एक्सीड हो जाएगा, ठीक है। चलो बढ़िया, I hope चीजें क्लियर हैं। तो चलिए, तो ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा था, कर दिया मैंने आपके लिए। अभी बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ जो कि आपके पास ये है। तो एग्जाम्पल कहता है find the sum and the difference of the identity function and the modulus function.
आपको सम फाइंड करना है और डिफरेंस फाइंड करना है आइडेंटिटी फंक्शन का और मॉड्यूलस फंक्शन का। बच्चे यहां पे सबसे ज्यादा कंफ्यूज ये रहते हैं कि सर आइडेंटिटी फंक्शन नहीं पढ़ी, मॉड्यूलस फंक्शन नहीं पढ़ा, काहे का डिफरेंस काहे का सम। तो पहले वो बता देता हूं, सुनो भाई, मैंने पढ़ाया था, अगर आपने ग्राफ्स वाली वीडियोस देखी होंगी तो सीखी होंगी। चलिए सबसे पहले अपन बात करते हैं आइडेंटिटी फंक्शन के बारे में। किस फंक्शन के बारे में बात करेंगे बच्चों? सबसे पहले अपन बात करेंगे आइडेंटिटी फंक्शन के बारे में। देखिए आइडेंटिटी फंक्शन क्या होता है, तो एक ऐसा फंक्शन fx बराबर x क्या कहलाता है सर? एक आइडेंटिटी फंक्शन कहलाता है। अगर मैं आपसे डिस्कस करूं कि मॉड्यूलस फंक्शन क्या होता है, तो मैं नाम यहां पे जी रखूंगा। अरे स्पेलिंग भी नहीं आती सर और आप हमें पढ़ा रहे हो। आती है भाई, आती है, कभी कभार गड़बड़ हो जाती है। मॉड्यूलस, अब देख के लिख देता हूं, सही कह रहे हो यार, स्पेलिंग तो नहीं आती। मॉड्यूलस फंक्शन क्या होता है देख लो भाई। मॉड्यूलस फंक्शन जो होता है gx होता है और उसको लिखने का अंदाज कुछ इस प्रकार होता है, और यह भी मैंने आपको सिखाया है। तो यहां पे मैंने आइडेंटिटी फंक्शन लिखा, यहां पे मैंने मॉड्यूलस फंक्शन लिखा। वो सबसे पहली बार क्या कह रहे हैं? वो सबसे पहली बार कह रहे हैं कि हमको आइडेंटिटी और मॉड्यूलस का एडिशन चाहिए। क्या चाहिए? एडिशन चाहिए। एडिशन चाहिए यानी कि आपको बेसिकली f plus जी एक्स चाहिए। अब एडिशन लिखने का अंदाज तो मैंने सिखाया था, तो उस अंदाज में ही अपन लिखेंगे। F plus जी एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में x। भाई मैथमेटिक्स की भाषा है, मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो, भाषा का तो इस्तेमाल करोगे ना, वरना मतलब क्या है। ठीक है, लिख दिया अपन ने। सर सॉल्व भी करके दिखाओ, लिख तो कोई भी देता है, सही बात है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि फंक्शन fx और gx को ऐड कर रहे हो। फंक्शन fx क्या है? फंक्शन fx आपके पास x है, फंक्शन gx क्या है? आपके पास मॉड x है। सर बड़ी अच्छी बात है। सर यहां पे लिख के पूरे नंबर मिल जाएंगे क्या? आधे भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि असली कहानी इसके बाद चालू होगी। अच्छा ऐसा, हाँ जी सुनिए, तो यहां पे जो फंक्शन है हमने लिखा कि ये कुछ इस प्रकार से है, f plus जी, ये x है, और हमें ना सर ये दो पार्ट में, चलो रुक जाओ रुक जाओ आराम से स्टेप बाय स्टेप, वरना घबरा जाओगे। आंसर मिलेगा sir x plus mod x मिलेगा। हाँ जी सर, क्या बोल रहे थे? दो पार्ट्स में डिवाइड करोगे, ऐसा कैसे सर? अरे भाई मॉड्यूलस फंक्शन पढ़ाया था मैंने। हाँ जी सर पढ़ाया था। मॉड्यूलस फंक्शन में मैंने कुछ क्राइटेरिया बताई थी, याद है? नहीं याद है? सुनो, मैंने बताया था, इधर देख लो, इस पन्ने पे देख लो, समझ आएंगी चीजें, कि अगर आपके पास मॉड्यूलस फंक्शन होता है मॉड एक्स, तो आप इसको दो हिस्सों में तोड़ सकते हो। कौन से दो हिस्सों में? अगर आपका x जीरो से बड़ा होगा तो आंसर x मिलेगा, अगर आपका x जीरो से छोटा होगा तो आंसर माइनस एक्स मिलेगा। ये चीज मैंने सिखाई थी, यहां पे ज्यादा नहीं सिखाऊंगा, आप इस चीज को ध्यान रखिए, सीखनी है तो पुरानी वीडियोस जाके देखिए, कौन सी, ग्राफ के दोनों पार्ट्स आपको समझ आएंगे। मॉड्यूलस फंक्शन को इस दोनों तरीके से अपन तोड़ सकते हैं, x ग्रेटर देन जीरो पे x, x less than zero पे माइनस एक्स। बहुत अच्छी बात है। अब सुनिए, यहां पे अपन आते हैं तो यहां पे भी अपन क्या केस कंसीडर करेंगे कि सर एक बार जो आपका x है वो जीरो से बड़ा ले लो और एक बार जो आपका x है इसको इक्वल टू भी जीरो ले सकते हो, greater than equal to zero no problem. और दूसरी बार सर जो आपका x है उसको लेस देन जीरो ले लो, ठीक है भाई। जब आपने x greater than equal to zero लिया है, देखो ये x तो x रहेगा, मॉड x किस में खुलेगा सर? मॉड x भी प्लस x में खुलेगा। भैया अभी पिछले पन्ने पे लिखा मैंने कि अगर तुम्हारा x greater than equal to zero रहता है, लो यहां पे ये ऐड कर लो, x greater than equal to zero रहता है तो मॉड x खुलता है x में, तो यहां पे मॉड x जो खुल गया x में, यहां पे x less than zero है तो ये जो x है वो तो x में खुलेगा, ये जो मॉड x है ये माइनस एक्स में खुलेगा, ये जो x है वो तो x रहेगा, ये मॉड x minus x में खुलेगा, क्यों? क्योंकि x less than zero है, अभी सिखाया। तो बस अब सॉल्व कर लेते हैं। तो हमने यहां पे ये देखा कि f plus जी और ये जो x है ये हो चुका है x plus mod x और ये हो चुका है हमारे पास x plus x 2x, जहां पे आपका x zero से बड़ा है या बराबर है, x minus x हो चुका है जीरो, जहां पे आपका x less than zero है। इस तरीके से अपन ने क्या फाइंड कर दिया, जो चीज हमें बोली गई थी वो फाइंड कर दिया। बच्चे अगर आप यहां तक नहीं लिखेंगे ना, नंबर नहीं मिलेंगे। ये काम तो कोई भी कर लेगा, ये काम करना कमाल की बात है, समझ रहे हैं। यहां पे तो हमने दोनों फंक्शन का क्या करा बच्चों, एडिशन करा। सिर्फ एडिशन से बात बनेगी क्या? नहीं सर, सब्सट्रैक्शन भी करना है। तो चलिए सब्सट्रैक्शन करते हैं, अब डिफरेंस निकालते हैं। इस चीज को हटा दूं क्या? नहीं सर रहने दो, काम आएगी ना अपने, बाद में अपन स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे। सुनिए अभी क्या करना है, फंक्शन का डिफरेंस करना है, यानी बेसिकली डिफरेंस का मतलब समझते हैं ना, f माइनस जी किया और यहां पे आपने x कर दिया। अरे वाह, इसका मतलब हो गया सर फंक्शन fx में से gx को घटा दो। फंक्शन fx आपके पास आइडेंटिटी थी, फंक्शन gx आपके पास मॉड्यूलस थी, यानी कि ये हो चुका है x minus mod of x। क्या हो चुका है? X minus mod of x। अब इसको क्या करोगे सर, दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। कौन से दो हिस्सों में भैया? एक बार आपका x greater than equal to zero, क्यों क्यों क्यों? देखो x तो x में खुलेगा, ये माइनस बीच में रहेगा, ये मॉड x किस में खुलेगा एक बात बताओ, x greater than equal to के जीरो के लिए मॉड x x में खुलता है, तो यहां पे तुम x रख दोगे। कंफ्यूज मत हो जाना, अरे बाहर माइनस साइन है तो मॉड x को मैं माइनस एक्स में खोल देता हूं। बच्चे करते हैं, आपको नहीं करना है। आप सिंपल सी बात ये सोचिए, दिमाग में बिठाइए चीजों को, एकदम दिमाग में सटीकता से बिठाओगे ना, हमेशा रेसिप्रोकेट होंगी। भाई यहां पे तुम्हारा x x रहेगा, तुमने कंडीशन ली है कि तुम्हारा x greater than equal to zero है, तो तुम्हारा जब x greater than equal to zero है तो मॉड x खुलता है x में। लो भाई मॉड x खुल गया x में, बात हो गई खत्म। अच्छा तो जब आपका सर x लेस देन जीरो होगा तब क्या, देखिए ये वाला x तो अनएफेक्टेड रहेगा, ये वाला माइनस साइन ये भी अनएफेक्टेड रहेगा। हाँ जी, ये जो मॉड x है आज किसमें खुलेगा, माइनस एक्स में खुलेगा, because x less than zero है, यानी कि यहां पे जो मॉड x है इसकी जगह माइनस एक्स आ चुका है, इस प्रकार से कुछ। अच्छा इसको सॉल्व कर दो सर, तो ये है आपके पास f माइनस जी, यहां पे आपके पास x है, ये बन रहा है x माइनस मॉड x। इसको जब आप सॉल्व करते हैं तो x माइनस एक्स जीरो मिलेगा, जहां पे आपका x greater than equal to zero है। इधर कैसे सर, माइनस माइनस प्लस, तो ये प्लस x मिल गया, जहां पे x लेस देन जीरो मिलेगा। इसको थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं हम, तो ये हमें मिलेगा f माइनस जी, यहां पे हमारे पास x है, यहां पे हमारे पास x माइनस मॉड x है, यहां पे ऊपर हमें जीरो मिला, x प्लस x हमें 2x मिलेगा, और यहां पे x greater than equal to zero है और यहां पे x लेस देन जीरो है। Simple question, simple answer. I hope question clear है। सर क्वेश्चन कहीं से सिंपल नहीं था, क्वेश्चन बहुत दमदार था। जी हाँ, क्योंकि क्वेश्चन एक कॉन्सेप्ट पे बेस्ड नहीं था, क्वेश्चन मल्टीपल कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था। आप ये तो नहीं सोच के आए थे अरे अलजेब्रा ऑफ फंक्शन तो कोई भी कर लेता है, कोई भी दो फंक्शन को ऐड कर लेता है। जब ये वीडियो शुरू होती है ना, सभी बच्चे यही सोचते हैं अरे ये तो कोई भी कर लेगा, फंक्शन को ऐड करना है, फंक्शन का डिफरेंस निकालना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, रेसिप्रोकल निकालना है, कोई भी कर लेगा। कोई भी नहीं कर पाता अगर ये प्रॉपर्टीज ना मालूम हो। तो सुकून से क्या करो, फटाफट चीजों का स्क्रीनशॉट ले लो, और स्क्रीनशॉट से बेटर होता है वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को लिखने के साथ सोल्यूशन भी लिख ही डालो। लिख लिया, मिटा दूं, बढ़िया, मिटा दिया। लो भाई इधर भी आ जाओ, लिख लो, लिख लिया, मिटा दूं, चलो मिटा दिया, बढ़िया। तो ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया, एग्जाम्पल हो गया। बढ़ते हैं एक और एग्जाम्पल की तरफ। अपने पास ये है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत interesting question. Find the sum and the difference of the identity function and the reciprocal function. यहां पे आपको बोला गया है कि आपके पास आइडेंटिटी फंक्शन है, आपके पास रेसिप्रोकल फंक्शन है, उनका क्या फाइंड करना है, उनका डिफरेंस फाइंड करना है, और उनका क्या फाइंड करना है, सम फाइंड करना है। मैं ज्यादा मेहनत नहीं करूंगा, हिंट देके क्वेश्चन छोड़ दूंगा, आप करिएगा। इसका सोल्यूशन जो है आर एस अग्रवाल किताब में आपको मिल जाएगा, झूठ नहीं बोलूंगा, वहीं से क्वेश्चन को मैंने उठाया है। भाई क्वेश्चन थोड़ी बना सकता हूं, कॉन्सेप्ट सिखा सकता हूं, क्वेश्चन तो कहीं से उठाऊंगा ही उठाऊंगा। देखो जरा, तो पहले तो मैं आपको आइडेंटिटी फंक्शन बता चुका था, फिर भी लिख देता हूं। क्या होता है आइडेंटिटी फंक्शन, जल्दी बताइए। आइडेंटिटी फंक्शन जो होता है वो होता है आपके पास fx is equal to x, clear. अच्छा, ये रेसिप्रोकल फंक्शन क्या होता है वो भी बता देता हूं। रेसिप्रोकल फंक्शन क्या होता है, जल्दी बोलो भाई। रेसिप्रोकल फंक्शन जो होता है बच्चों वो होता है आपके पास gx नाम दे दूं तो वो होता है आपके पास वन अपॉन एक्स। ऐसा बन गया आपके पास आइडेंटिटी, ऐसा बन गया आपके पास रेसिप्रोकल। ठीक है, क्या करना है, उनका सम करना है। सम करना है मतलब बेसिकली f प्लस जी का x के साथ ऐसे सम कर देना है और दूसरी दफा डिफरेंस निकालना है, यानी f माइनस जी आपको x कर देना है, आंसर आपके पास आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, छोड़ दो ना, चलो सर छोड़ दो, कोई दिक्कत की बात तो नहीं? नहीं सर कोई दिक्कत की बात नहीं, बढ़िया। चलिए एक और सिंपल क्वेश्चन पे आते हैं और यहां पे आपको बोला गया है, अरे ये सेम क्वेश्चन है क्या, find the sum and difference of identity function. अरे ये तो सेम क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, हाँ, find the product of identity function by the modulus function. ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, चलिए इसको करते हैं। यहां पे बेसिकली आपको बोला गया है कि आपको प्रोडक्ट फाइंड करना है आइडेंटिटी फंक्शन और मॉड्यूलस फंक्शन का। ठीक है, चलो आ जाओ।
पहले आइडेंटिटी फंक्शन लिख ले, अब मैं डायरेक्ट लिख देता हूं। आइडेंटिटी फंक्शन का मतलब होता है ये, ठीक है, और मॉड्यूलस फंक्शन का मतलब क्या होता है? मॉड्यूलस फंक्शन का मतलब होता है ये। कोई परेशानी तो नहीं? नहीं, कोई परेशानी नहीं। क्या फाइंड करना है? प्रोडक्ट फाइंड करना है। प्रोडक्ट का मतलब तो आप समझते ही होंगे ना, बेसिकली आपको एफ जी एक्स फाइंड करना है। कोई परेशानी तो नहीं? नहीं सर, कोई परेशानी नहीं। चलो सॉल्व करें। इसका मतलब ये है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि बेसिकली आपका एफ एक्स जो है आपके जी एक्स से मल्टीप्लाई होगा। एफ एक्स क्या है? एफ एक्स आपके पास एक्स है, जी एक्स क्या है? जी एक्स मॉड एक्स है, तो एक्स जो है आपके मॉड एक्स से मल्टीप्लाई होगा। अरे सर यहीं पे तो खेल होगा। क्या खेल होगा जल्दी बताओ सर। यहां पे वही जो आपने सिखाया था, क्या सिखाया था? मॉडुलस फंक्शन का टूटना। मॉडुलस फंक्शन का टूटना क्या? अरे सर ये जो मॉडुलस फंक्शन है मॉड एक्स, आपने बोला था ना ये दो हिस्सों में टूटेगा, एक्स में टूटेगा जब आपका x greater than equal to zero होगा, और जब आपका x लेस देन जीरो होगा तो ये माइनस एक्स में टूटेगा। सिखाया था सर आपने। तो बस आ जाइए यहां पे कूद के, देखिए जरा इसको अपन दो हिस्सों में लिखेंगे। जब आपका x greater than equal to zero होगा तो देखो ये x तो अनएफेक्टेड रहेगा, मल्टीप्लाई अनएफेक्टेड रहेगा, मॉड x किस में खुलेगा सर? ग्रेटर देन जीरो है, x में खुलेगा, बात खत्म। लेकिन जब आपका x लेस देन जीरो होगा, ये x अनएफेक्टेड, मल्टीप्लाई अनएफेक्टेड, ये मॉड्यूलस x किस में खुलेगा बच्चों? ये माइनस x में खुलेगा, बात खत्म। हम ये जानते हैं मॉड्यूलस किस में खुलता है? नेगेटिव में खुलता है जब आपका x लेस देन जीरो होता है। बस वही चीज अपन ने यहां पे अप्लाई की। सॉल्व करते हैं इसको, तो हम यहां पे देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं सर? हम यहां पे देख सकते हैं कि एफ जी है, यहां पे x है, यहां पे x इंटू मॉड एक्स है, और आंसर हमें कुछ इस प्रकार से मिला है, x into x, x square. कब? जब आपका x greater than equal to zero है। X into minus x, minus x square, कब? जब आपका x लेस देन जीरो है। और यहां पे यह आसान सा क्वेश्चन जो है अपन ने खत्म कर दिया। कोई दम नहीं था क्वेश्चन में अगर आपको मॉडुलस और आइडेंटिटीज की प्रॉपर्टी क्लियर है तो। इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं मैंने बहुत बार देखे हैं कि एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत अच्छे लेवल पे पूछे जाते हैं। अब ये जो वीडियो था ना algebra of functions पे, ये यहां पे होता है खत्म। इस वीडियो में मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना ही डिस्कस करना था, एंड I hope कि आपको पूरा वीडियो समझ में आ गया है, कहीं पे कोई कंफ्यूजन नहीं है। अभी भगना नहीं है कि कुछ बातें जो हैं आपसे डिस्कस करनी है और शेयर करनी है। तो सुनिए, यहां पे यहां पे आपसे मैं डिस्कस करना चाहता हूं Magnet Brains के वेबसाइट के बारे में। भैया वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन फ्री तो है ही, बस क्यों जरूरी है सुनो। होता क्या है, जब आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हो तो एक वीडियो देखी, दूसरी देखी, तीसरी नहीं देखी और चौथी देख ली, कॉन्सेप्ट मिस हो गया ना। इस चीज को ये दिक्कत दूर, मतलब इस दिक्कत को ये वेबसाइट दूर करेगी और फ्री है, मानो, यकीन मानो फ्री है। बस क्या करना है आपको, कुछ ऐसा कुछ सब्सक्रिप्शन नहीं लेना, बस आपको क्या करना है, गूगल क्रोम खोलना है, टाइप करना है W W W dot magnet Brains dot com website खुलेगी, इस पे जाइएगा, ये सीबीएसई इंग्लिश वाले सेगमेंट में क्लास 11th को सेलेक्ट करिएगा और फिर आपके सामने विंडो खुलेगा। इसमें जाइएगा, ये देखो Maths पढ़ना है, वॉच नाउ पे क्लिक कर दूं। जैसे ही क्लिक करोगे तो class 11th Maths में जो चैप्टर्स खत्म हो चुके हैं उन चैप्टर्स पे दबा देना, तो उसके वीडियोस जो हैं आपके सामने प्ले हो जाएंगे। And you know that those are all free of cost, यानी कि कोई भी पैसा आपको नहीं देना है। तीन काम जरूर करने हैं हर वीडियो को देखने के बाद, जो कि आप जानते हैं, बचपन से सुनते आए हैं, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना है। पर यहां पे शेयर करना ना बहुत जरूरी है भाई, फ्री एजुकेशन है, इंडिया के हर कोने कोने तक ये खबर पहुंचनी चाहिए कि Magnet Brains प्लेटफॉर्म ऐसा है कि जो फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है and literally free education provide करता है। ऐसा नहीं है कि दो वीडियोस दिखा दिए, बाकी को हाइड कर दिया और आपसे बोला कि पहले पैसा दो फिर बाकी के वीडियोस देखो, ऐसा कुछ यहां पे स्कीम नहीं है। बाकी अगर आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके अच्छा अच्छा कमेंट कर दोगे तो मुझे तो बहुत मजा आ जाएगा। अच्छा अच्छा कमेंट करना है ना, क्रिटिसिज्म कमेंट मतलब कुछ क्रिटिसाइज करना हो बिल्कुल, कुछ सजेशंस हो तो भी you are I am open to that, and कुछ डाउट्स हो तो भी आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बाकी कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है, कंपलसरी है। अच्छा कमेंट करते हो तो यार मोटिवेशन आता है कि चलो यार बच्चों के लिए और अच्छा कंटेंट बना के लाते हैं। So that's all for this video. I hope कि आपको ये पूरी वीडियो समझ में आई होगी। algebra of functions यहाँ पे खत्म होता है जैसा कि मैंने कहा था, और इसके बाद आएगा एक्सरसाइज 2.3 का डिटेल्ड सोल्यूशन। याद है एक्सरसाइज 2.2 के और 2.3 के बीच में कितनी सारी वीडियो बनाई मैंने, पता है? अगर आप NCERT खोलोगे, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सुनते जाना, भग मत जाना, सुनो ध्यान से सुनो। अगर आप NCERT खोलोगे तो एक्सरसाइज 2.2 और एक्सरसाइज 2.3 इसके बीच में सिर्फ तीन पेज है, सिर्फ तीन, only three pages are there in NCERT. But if you have noticed, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो 2.2 और 2.3 के बीच में मैंने 5 से 6 वीडियो बनाई है, यानी कि वो जो तीन पेज थे ना, उन तीन पेज को मैंने मैक्सिमम एक्सपांड किया है और ऐसा एक टॉपिक नहीं है जो मैंने यहां पे छोड़ा है। तो अब एक बात बताओ, इतना डेडिकेशन से आपके लिए कंटेंट बनाया है यार, कैसे ऐसा हो सकता है कि कंटेंट में क्वालिटी ना हो? तो ऐसा मत सोचना कि फ्री है तो क्वालिटी नहीं है, ठीक है। तो चलिए आपको यहां पे मैं बाय बाय कहता हूं। बाकी अभी रिलेशन फंक्शंस में कुछ और वीडियोस बची हैं तो उनको देखिएगा और तभी आप इस चैप्टर को क्लोज करिएगा। So take care, tata and bye bye.